हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं RJ न्यूज़ और Bollywood की लेटेस्ट खबरों के साथ मैं मिथिलेश निषाद आपका स्वागत करता हूं। मड्डी एक अभिनव प्रयास है और हाल ही में रिलीज़ किए गए मोशन पोस्टर ने सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर लिया है। मोशन पोस्टर को अपनी रिलीज़ के कुछ ही समय के भीतर दो मिलियन से अधिक बार देखा जा चुका है और सोशल मीडिया पर जमकर ट्रेंड कर रहा है। मड्डी मड रेसिंग पर बनी पहली भारतीय फिल्म है। मड्डी का निर्देशन डॉक्टर प्रभागल द्वारा निर्देशित किया गया है और इसमें युवान और रिधान मुख्य कृष्णा मुख्य भूमिकाओं में हैं। प्रेमा कृष्ण दास ने पीके सेवन क्रिएशंस बैनर तले फिल्म का निर्माण किया है और फिल्म को तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषाओं में पैन इंडिया में रिलीज़ किया जाएगा। केजीएफ के प्रसिद्धि रवि बसरूर ने संगीत का निर्देशन किया है और केजी राठेश ने सिनेमेटोग्राफी का काम संभाला है। देश भर में इन दिनों पेट्रोल और डीजल की कीमतें आसमान छू रही हैं। देश के कई राज्यों में पेट्रोल सौ रुपये प्रति लीटर के पार हो गया है। इस मुद्दे पर लोग सोशल मीडिया पर कई तरह के मीम्स बना रहे हैं। इसके साथ ही वह सरकार भी कड़े शब्दों में आलोच इसके साथ ही वह सरकार की भी कड़े शब्दों में आलोचना कर रहे हैं। हाल ही में रंग दे बसंती फेम सिद्धार्थ ने एक ट्वीट कर वित्त मंत्री पर तंज कसा है। दरअसल मशहूर वकील प्रशांत भूषण ने निर्मला सीतारमन का एक वीडियो शेयर किया। इस वीडियो में निर्मला सीतारमन के दो बयानों की तुलना की गई है। प्रशांत भूषण के इस वीडियो पर सिद्धार्थ ने ट्वीट कर लिखा, मामी अपने विश्वास प्रणाली में अगले स्तर पर लचीली हैं, न प्याज न याददाश्त न सिद्धांत। आपको बता दें कि सिद्धांत ट्विटर पर ट्विटर पर अपने बेबाक बयानों की वजह से जाने जाते हैं और खुलकर अपनी राय रखते हैं। वहीं निर्मला सीतारमन के बयान की बात करें तो उन्होंने कहा था कि यह एक ऐसा मुद्दा है जिसमें कीमत में कटौती के अलावा कोई भी उत्तर जान कोई भी उत्तर जनता को संतुष्ट नहीं कर पाएगा। अमिताभ बच्चन, इमरान हाशमी और रिया चक्रवर्ती की फिल्म चेहरे का नया पोस्टर शेयर करते हुए फिल्म की रिलीज डेट की अनाउंसमेंट कर दी है। फिल्म 30 अप्रैल को थिएटर में रिलीज़ होगी, लेकिन हैरानी वाली बात यह है कि पोस्टर में रिया चक्रवर्ती नज़र ही नहीं आ रही है। पोस्टर में इमरान, अमिताभ के अलावा क्रिस्टल डिसूजा, अन्नू कपूर और रघुवीर यादव नज़र आ रहे हैं। पोस्टर को शेयर करते हुए लिखा है, अमिताभ इमरान की चेहरे को मिली रिलीज डेट। इस फिल्म के जरिए पहली बार अमिताभ और इमरान एक साथ काम करते हुए नजर आएंगे। फिल्म 30 अप्रैल को रिलीज़ होगी, जिसे रूमी जाफरी डायरेक्ट कर रहे हैं और produce Anand Pandit motion pictures द्वारा की जा रही है। स्वरा भास्कर ने 2013 में आई फिल्म रज्जो में कंगना रनौत के डांस नंबर का एक वीडियो पोस्ट किया है। इस पर अब एक्ट्रेस कंगना रनौत ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। दरअसल कंगना ने फिल्मों में आइटम सॉन्ग करने के लिए एक्ट्रेस आलिया भट्ट, दीपिका पादुकोण और कैटरीना कैफ पर हमला बोला था। इसके जवाब के तौर पर स्वरा ने यह पोस्ट किया है।
हाल में कंगना ने कहा था कि वह स्क्रीन पर आइटम नंबर करने से मना कर देती हैं। कंगना सहित कई लोगों ने अपने ट्वीट पर कहा कि रज्जो में कंगना का आइटम सॉन्ग नहीं था, क्योंकि कंगना फिल्म में एक बार डांसर का किरदार निभा रही थी और यह गाना उसकी कहानी का एक हिस्सा था। इसके बाद कंगना रनौत ने स्वरा भास्कर पर हमला बोला। उन्होंने एक न्यूज़ रिपोर्ट को अपने ट्वीट में शामिल करते हुए लिखा था, जब भी मैं ए लिस्टर एक्टर्स पर सवाल उठाती हूँ तब बी लिस्टर कलाकार सिपाही बनकर उनके बचाव में आ जाते हैं। आइटम नंबर एक ऐसा डांस नंबर है जिसका फिल्म की कहानी से कोई लेना देना नहीं है, जिसमें महिलाओं के लिए अपमानजनक भाषा का उपयोग किया जाता है। यहाँ तक कि मैंने जब भी एक नटखट लड़की की भूमिका निभाई तो मैंने सुनिश्चित किया कि यह महिला के लिए अपमानजनक ना हो। बीते साल कोरोना वायरस के चलते दर्शक सिनेमा घरों में फिल्म देखने के लिए तरस गए। ऐसे में अब इंडस्ट्री साल 2021 में साल 2020 की कसर पूरी करने की तैयारी में जुट गई है। रणवीर सिंह की 83 से लेकर अक्षय कुमार की अतरंगी रे तक अब तक कई बड़ी फिल्मों की रिलीज डेट का ऐलान हो चुका है। साल 2021 का मूवी कैलेंडर लगातार भरता नजर आ रहा है। इस कड़ी में अब एक और फिल्म का नाम जुड़ गया है जो इस साल सिनेमा घरों में धमाल मचाती नजर आएगी। यह फिल्म है भूत पुलिस। सैफ अली खान, अर्जुन कपूर, जैकलिन फर्नांडिस और या और यामी गौतम स्टार यह फिल्म 10 सितंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज़ होगी। हाल ही में फिल्म की रिलीज डेट का ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया गया है, यानी भूत पुलिस की रिलीज डेट पक्की हो चुकी है। सैफ अली खान के फैंस भी फिल्म की रिलीज डेट के ऐलान से काफ़ी खुश हैं। एक्टर के फैंस सोशल मीडिया पर अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं।